दादी मा के घरेलू नुसके 38 बेस्ट किचन टिप्स समय निकाल कर जरूर सुने एक, चहरे के तील को साफ करने के लिए तील वाली जगा पर हर दिन नारियल तेल लगाएं यह उपाए कुछ दिन नियमित रूप से दोहराने से तील हलके होने लगेंगे और धीरे धीरे गाइप हो जाएंगे बेकिंग सोडा और कैस्टर ओयल चहरे से अंचाहे तील को हटाने के लिए बेकिंग सोडा और कैस्टर ओयल इस्सेमाल किया जा सकता है 2. अगर आपका पेट ज़्यादा बढ़ रहा है तो सुबह खाली पेट मेथी और सौफ की डिटोक्स ट्रिंक पीने से मेटा बॉलिजम बूश होता है और एक्स्टा चर्बी कम होती है 3. महंगे महंगे फेशवाष भी इस उपटन के सामने फेल है अगर आप बाजार में बिकने वाले महंगे फेशवाष की जगा चंदन पाउडर से मूँ धोले तो इससे आपकी स्किन को कई फायदे मिलते हैं स्किन पर चंदन लगाने से रैशेज, कील मुहा से, रेडनेस, अंटियोक्सिडेंट गून पाय जाते हैं, जो स्किन प्रोब्लम की छुट्टी करते हैं, साथ ही चंदन के इस्सेमाल से स्किन ग्लोइंग और मुलायम बनती हैं, चार, जो ओरतें अकसर थकावट महसूस करती हैं, उनको दूद में चुहारे उबाल कर खाने चाहिएं, पा खाने के बाद थोड़ा जीरा पीस कर खाने से पाचन तंतर मुझबूत रहता हैं, आठ, एक्सपर्ट की माने तो महिलाओं में तनाव, नींद की कमी, उनका मोटापा तेजी से बढ़ाते हैं, पानी जादा पिएं, प्रोटीन का जादा सेवन करें, प्रयाप्त नींद ले कार्डियो एक्सेसाइज करें, नो, अगर आपको घर बैठे पारलर जैसा गलो चाहिए, आप बदाम के तेल से रो जाना, पांच से साथ मिनट के लिए चहरे पर मसाज जरूर करें, बदाम के तेल में बहुत सारे पोशक ततु पाए जाते हैं, इस तेल में विटामिन A, व बहुत अच्छा गलो लाता है, दस, चोट के निशान पर थोड़ा सा घर का बना हुआ मक्खन लगा ले, इससे चोट के निशान ठीक होते हैं, और चोट में दर्द नहीं होता, ग्यारा, कपड़े को गीला करके नाभी पर रखने से, पेशाब की जलन में तुरंत आराम मिल बारा, जो औरते दूद में जैतून का तेल मिला कर चहरी की मालिश करती हैं, उनके चहरे पर कभी भी जूरिया नहीं आती और चहरे का रंग साफ होता है, तेरा, रोजाना बच्चों को दही खिलाने की आदत जरू डाले, दही बहुत जादा हेल्दी होती है, चोदा, जिन मेथी के लड़ू खाने से जोडों का दर्द दूर होता है, सोला, तीस की उमर के बाद मेथी का पानी पीना सहित के लिए बहुत जादा फाइदेमन होता है, इससे आपके जोडों का दर्द गुटनों का दर्द नहीं होता है, सत्तारा, एक हरड का सेवन हमें लंबी आयू 18. खाली पेट सोफ का पानी पीने से वजन तेजी से कम होता है 19. भोजन में अंकूरित अनाज का प्रियोग करने से शरीर के विशाक्त पदार्थ दूर होते हैं 20. वियाम के बाद अपने अंसार कुछ ड्राइफ रूट्स रात में भिगोएं 21. भोजन किसी भी समय का हो भोजन के बाद थोड़ा सा जीरा और गुड मिला कर खाएं 22. खाना खाने के आदा घंटा पहले नमक के साथ अद्रक का सेवन करने से भूख बढ़ती है 23. रोज आवले का सेवन करने से आखे और बाल स्वस्त रहते है 24. जी मचलने पर एक लोंग का टुकडा मूं में रखकर चूसने से आपको अराम मिलेगा 25. बुखार होने पर भूके रहो और एक कड़क चाय जिसमें लोंग काली मेच तुलसी के पत्ते नीमू डाल कर पियो अराम हो जाता है जो चाय नहीं पीते उसे एक कड़क चाय पिला दो उससे तो उसे बुखार ही नहीं आएगा 26. उल्टी होने पर बड़ी इलाची कूट कर पानी के साथ सेवन करें उल्टी में अराम मिलेगा 27. अरंडी का तेल जिसे कैस्टर ओयल भी कहते हैं बालों की जड़ों में लगाने से बालों की तूटने की समस्या और डैंडरफ की समस्या से चुटकारा मिल जाता है 28. रात में सोने से पहले एक गिलास गरम पानी पीकर सोने से हार्ट स्टोक से बचा जा सकता है 29. छे महीने से उपर की उम्र के बच्चों को सर्दी लगने पर जैफल को थोड़ा सा पीस कर मा के दूद के साथ दो से तीन बार पिलाने से बच्चे की सर्दी ठीक हो जाती है 30. कभी भी किसी को डाइरे हो तो नमक चीनी को पानी में मिला कर पिला दे इससे शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होती है 31. चहरी की रंगत निखारने के लिए मसूर की दाल को दूद में भीगो कर फिर इसे पीस कर चहरे पर लगा कर दस मिनट तक रहने दे फिर पेश्ट सूख जाने पर रगड़ कर पानी से साफ कर लें किसी भी साबुन या फेश्वास से जादा काम की चीज है इससे चहरे की रोनक बढ़ जाती है 32 गुटनों के दर्द का रामबान इलाज भबूल यानि कीकर की फली को 20 सहित मिक्सी में बारिक पीस लें यह पावडर करीब आधा चमच गुनगरे पानी के साथ सुबे खाली पेट लें उसके बाद करीब आधा घंटा कुछ ना खाएं यह जोडों के दर्द के लिए राम दुलन को बढ़ाते हैं 34 खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए घुटने से समंदित व्याधियों को जनब देता है 35 रात का खाना देर से नहीं खाना चाहिए कब अपच आदी बिमारियों को बढ़ाता है 36 सेहत अच्छी रखने के लिए अकसर सेब की सला दी जाती है पाचन दुरूस रहता ही है साथ ही कबज और दस वगयरा की दिक्कत भी नहीं होती है सेव से शिरीर को एंटी इंफ्रमेंटरी गुण भी मिलते है 37 पपीते में पाए जाने वले पपाया एंजाइम से खास सोर से पेट को फाइदा मिलता है पाचन को दुरूस रखने के पी ये शीर की गंदिकी को बहा निकालकर शीर को टाकतवर बनाने का काम करता है ये आखो को मजबूत बनाता है और मानसिक तनाओ को भी दूर करने का भी कार्य करता है इसलिए अमरूद के सीजर में आप अमरूद जुरूर खाए आशा करती हुँ दोस्तों आपको आज की अपने जीवन से जुड़ी बहतरीन जानकारियां अच्छी लगी होंगी आप से मेरी प्रात्ना है मेरा मनोबल भड़ाने के लिए चैनल को लाइक शेयर जुरूर करें अगर चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे जब भी मैं कोई वीड सबसे पहले मिले तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद